Good morning brother and sister everybody. आज आपको हम सीधे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का second chapter electric potential and capacitor में लेके चल रहे हैं। आज का जो टॉपिक है वो सबसे पहला टॉपिक है ELECTRIC POTENTIAL. बड़ा ही सुंदर कंसेप्ट है और अगर ये कंसेप्ट आप अच्छी तरीका समझ जाते हैं तो फिर इस पर न्यूमेरिकल बनाना बहुत ही आसान हो जाएगा। बड़ा आसानी से आप ढेर सारा क्वेश्चन को बहुत ही कम टाइम में, क्विक टाइम में सेवरल क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसकी कंसेप्ट में चलते हैं। ELECTRIC POTENTIAL क्या है, आइए इसको समझता हूं। हम ELECTRIC POTENTIAL की कंसेप्ट को समझने वाले हैं। यहां पर एक क्यू चार्ज ले लिए, इसकी फील्ड मान लो यहां तक है, तो फील्ड जहां एंड करता है उस पॉइंट को हम लोग इन्फिनिटी कहते हैं, इसलिए मैंने इसको इन्फिनिटी दिखा दिया। एक पॉइंट यहां पर O है। अब बताओ आप लोग, जब प्लस क्यू चार्ज है, ये फील्ड क्रिएट किया, तो इस फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी? इधर होगा, ऐसे दिखा दिया। अब मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि हम इन्फिनिटी साइड से कुछ चार्ज को लाना चाहते हैं सोर्स चार्ज की ओर। मेरे इस वर्ड को पकड़ेंगे आप, इन्फिनिटी साइड से कुछ चार्ज को हम लाना चाहते हैं। यहां पर एक टेस्ट चार्ज हम क्यू नोट रख देते हैं और मैं आपसे कहना चाहता हूं, बताओ क्या अभी टेस्ट चार्ज की कोई मूवमेंट होगी? आप सोच रहे होंगे इधर इंटेंसिटी जब है तो मूवमेंट होगा, लेकिन बच्चों इन्फिनिटी पर इंटेंसिटी के वैल्यू जीरो हो जाता है, इसलिए अभी क्यू not charge में कोई इफेक्ट नहीं होगा, वो वहीं पर रहेगा। यहां पर एक पॉइंट हम ले लेते हैं P, और इस P point पर हम क्यू not charge को लाना चाहते हैं, इधर लाना चाहते हैं, इधर। जरा आप फीलिंग करें, ये क्यू not charge जिसको आप टेस्ट चार्ज कहते हैं, इन्फिनिटी से पॉइंट P की ओर ला रहे हैं। इसका सीधा मतलब हुआ इंटेंसिटी के जस्ट अपोजिट हम ला रहे हैं।
इंटेंसिटी इस चार्ज को उधर पुश करना चाहेगा और हम उसको इधर लाना चाहते हैं, that means intensity के अपोजिट में। निश्चित रूप से हमें वर्क करना पड़ा, मान लेते हैं P point पर लाने में हमें वर्क करना पड़ा W, कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू हो सकता है, फिलहाल मैं W मान के चल रहा हूं। लेकिन बच्चों इस Q naught charge को कैसे कैरी करना है वो कंसेप्ट समझिए आप। आपको कैरी करना है इंफिनिटी से, साथ ही साथ वेलोसिटी कांस्टेंट होना चाहिए, इंटेंसिटी के अगेंस्ट में आना चाहिए, और वेलोसिटी जब कांस्टेंट रहता है तो वहां पे एक्सेलरेशन जीरो होता है। अब कहिएगा सर इसका क्या मतलब है, वेलोसिटी कांस्टेंट कैसे रहेगा? हम एक सीधा एग्जांपल आपके सामने पेश कर रहे हैं, एक रफ एग्जांपल, जरा देखिएगा आप। इस पेन के पास इस पेन को हम लाना चाहते हैं, रेड के पास ब्लैक वाला लाना चाहते हैं, एकदम इजी वे में चलना चाह रहा हूं। देखिएगा इसको ला रहे हैं, क्या देखा आपने? जी भर के देखा होगा, कांस्टेंट वेलोसिटी से आया। सेकेंड टाइम देखो, ये वेरिएबल वेलोसिटी है, तो ये Q naught charge को हमें कांस्टेंट वेलोसिटी से लाना है, और जब वेलोसिटी कांस्टेंट होता है तो एक्सेलरेशन जीरो होता है। तो चलो ठीक है, ये सारा कंडीशन को फुलफिल करते हुए इंफिनिटी से Q naught charge को यहां पे लाया, वर्क हुआ W। तो अब अगर आपसे कोई कह दे कि अगर हम एक कूलम चार्ज को इंफिनिटी से यहां लाएंगे तो क्या वर्क होगा, तो सिंपल सोचिए आप, Q naught charge को लाने का वर्क हुआ W, तो 1 कूलम चार्ज को लाएंगे तो कितना होगा भाई, W by Q naught. W by Q naught also represent work, but in carrying 1 coulomb charge, unit charge. जी हां भाइयों बहनों, यूनिट चार्ज को इंफिनिटी से फील्ड के अंदर किसी पॉइंट पर लाने में जो वर्क करना पड़ता है उस वर्क का एक स्पेशल नेम है, that is called electric potential. इसको V से रिप्रेजेंट करते हैं, तो V equal to हो गया W by Q naught. मैं भी जो स्टार्टिंग बात बोला उसको समझिए, electric potential is a work in carrying unit charge from infinity to any point inside the electric field. Condition is that without providing any acceleration, that means constant velocity से, और अगेंस्ट ऑफ इंटेंसिटी। तो अगर अगेंस्ट ऑफ इंटेंसिटी लाते हो यूनिट चार्ज को, तो लाने में जो वर्क करेगा that is called electric potential. तो यहां V बराबर W by Q naught electric potential हो गया। अगर आप इसका सिंपल सा बात जाने यूनिट ELECTRIC POTENTIAL का, तो जूल पर कूलम हो जाएगा। लेकिन इसको हम लोग वोल्ट कहते हैं। अलेक्जेंडर वोल्टा के कारण, उनके योगदान के कारण इस यूनिट का नाम वोल्ट रखा गया है। अगर आप इसका डायमेंशनल फार्मूला बनाना चाहें तो देखिए वर्क का कितना होता है, ML square T पर पावर -2, चार्ज का IT, इसको आप सॉल्व कर दीजिए तो हो गया ML square T का पावर -3 आई का power -1। This is the dimensional formula of electric potential. Quantity के तौर पे स्केलर है, और ये जान लेना कि स्केलर है, थोड़ा मामला आसान हो जाता है, इसकी मैथमेटिकल ऑपरेशन अल्जेब्रिक होने वाला है। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां है इसकी डिफिनेशन समझना। हम डिफिनेशन को एक राउंड फिर से बात करना चाहता हूं। ELECTRIC POTENTIAL एक वर्क है, लेकिन यूनिट चार्ज को लाने का वर्क है। यूनिट चार्ज कहां से? इन्फिनिटी से, इंटेंसिटी के अगेंस्ट में। देखो ई दिखा दिया और इसके अगेंस्ट में विथ कांस्टेंट वेलोसिटी, यानी v बराबर कांस्टेंट, that means a बराबर 0। एक बात कहें आपको, 10 गो फूल है, उसे एक माला बनाना है, एक धागा में छोटे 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 फूल को सजा देते हैं, माला बन जाता है। ठीक उसी प्रकार मेरे भाइयों बहनों, ये सारे वर्ड को सेंटेंस में सजा दो, ELECTRIC POTENTIAL का डेफिनेशन बन जाता है। कैसे? देखिए सजा रहे हैं। The amount of work done in carrying unit charge from infinity inside the electric field against of direction of intensity without providing any acceleration, बिना कोई एक्सेलरेशन दिए हुए लाने में जो वर्क होता है that is called electric potential. आप देखते रहिए, इस पर हम कंसेप्ट लगाते हैं। यहां पर एक बहुत बड़ी बात निकल के सामने आएगा, वो ध्यान लगाइएगा आप। ये इन्फिनिटी है, चलो पॉइंट P है और पॉइंट Q है। यहां पे मान लो 1 नैनो कूलम चार्ज रखा हुआ है इन्फिनिटी पे, ये मैं आपको कह रहा हूं।
यहां कोई चार्ज होगा, सोर्स चार्ज 0.0 है। एक नैनो कूलम चार्ज को इंटेंसिटी किधर है आप देख रहे हैं, समझ रहे हैं। एक नैनो कूलम चार्ज को यहां पे लाया, वर्क करना पड़ा 2 जूल। एक एग्जाम्पल है आपको समझाने के लिए। लेकिन बच्चों हमें ELECTRIC POTENTIAL चाहिए पी पॉइंट पर, तो ये बताओ कितना नैनो कूलम चार्ज लाए? 1 नैनो कूलम चार्ज कहां पे लाए? पी पर। तो पी पर पोटेंशियल निकालना, चलो तो W by Q naught, work हमें करना पड़ा 2 जूल, चार्ज हम लाए 1 nano coulomb, 1 into 10 to the power -9, बच्चों 2 into 10 to the power 9 volt. ये हुआ पोटेंशियल एट पॉइंट पी। एक और एग्जांपल, इसी एक नैनो कूलम चार्ज को यहां पे लाया गया और वर्क करना पड़ा सपोज करो 0.5 जूल। एक एग्जांपल है। अब कहता है क्यू पॉइंट पर जरा बताओ क्या होगा पोटेंशियल। हम जानते हैं W by Q naught, W का वैल्यू 0.5, Q naught का वैल्यू 1 नैनो कूलम है। इसको आप सॉल्व कर दीजिए, 0.5 into 10 to the power 9, that means आप लिख सकते हैं 5 into 10 to the power 8, इतना वोल्ट। ये हुआ पोटेंशियल एट पॉइंट क्यू। इस एग्जांपल से क्या समझ पा रहे हैं विद्यार्थी? अलग अलग पॉइंट पर पोटेंशियल अलग अलग होता है। So electric potential is defined at a point. बच्चों ELECTRIC POTENTIAL को किसी पॉइंट पर डिफाइन करते हैं। तो इस एग्जांपल से आप समझ पा रहे होंगे हर पॉइंट पर पोटेंशियल अलग अलग होता है। हाँ, पोटेंशियल कहीं सेम होगा तो वो कंसेप्ट बाद में आएगा, जो कि हम इक्विपोटेंशियल सरफेस के नाम से जानेंगे। वो कहानी अभी नहीं बन रहा है, अभी तो स्टार्टिंग में है। हम पोटेंशियल को एक और लॉजिकली डिस्कशन करना चाहते हैं। पोटेंशियल का मीनिंग आपके माइंड में सेट कैसे हो, एक लॉजिकल डिस्कशन करना चाहता हूं। चलिए सबसे पहले आज आपको हम लॉजिकल डिस्कशन में वाटर पोटेंशियल की चर्चा करना चाहते हैं। पोटेंशियल बोला जाए तो आपके माइंड में कंसेप्ट क्लियर कट एंट्री करे, इस दिशा में आगे बढ़ रहा हूं। एक बर्तन यहां है, इस बर्तन में पानी यहां तक भरा हुआ है। दूसरा वेसल और यहां पर ले लेते हैं, इसमें वाटर भी डाला हुआ है। दो वेसल है। बच्चों मैं आपसे सीधा सीधा क्वेश्चन कर रहा हूं, जरा बताइएगा, मैं समझना चाहता हूं वाटर पोटेंशियल। आप देख पा रहे हैं दोनों वेसल का साइज भी देख पा रहे हैं, वाटर के अमाउंट देख पा रहे हैं। बताओ किसमें वाटर की अमाउंट ज्यादा है? आप कहेंगे बी में ज्यादा है।
हम कहेंगे बताओ किसमें वाटर की लेवल ज्यादा है, तो आप कहेंगे ए में ज्यादा है। That means ए का वाटर पोटेंशियल ज्यादा है और बी का वाटर पोटेंशियल कम है। तो water potential represent level of water. Water potential does not represent actual amount of water. ये कंसेप्ट आप सेट करें। अभी अगर इसको पाइप से कनेक्ट कर दें तो क्या होगी, ए से वाटर बी में फ्लो होते जाएगा जब तक कि दोनों का लेवल इक्वल नहीं हो। तो वाटर पोटेंशियल अगर जिसका ज्यादा है और किसी का कम है, कनेक्ट करोगे तो ज्यादा पोटेंशियल से कम पोटेंशियल में वाटर फ्लो होगा। मैं आपको समझाना चाहता हूं हीट पोटेंशियल। देखिए होता क्या है, अगर आप केवल किताबी भाषा में चलेंगे तो नॉलेज आपका ब्रॉड नहीं होगा, इसलिए लॉजिकल एनालिसिस बहुत जरूरी होता है, तब आप कंसेप्ट के मास्टर होते हैं, कंसेप्ट आप बना पाते हैं। आइए मैं आपको जानना चाहता हूं, बताना चाहता हूं हीट पोटेंशियल। चलो बच्चों, यहां पर एक बॉडी ले लिया, दूसरा बॉडी यहां पर है, ए और बी कुछ भी हो सकता है, कॉपर, एल्यूमिनियम, सिल्वर, एनीबॉडी कुछ भी हो सकता है। दोनों को गर्म किया गया है, दोनों को हीटेड किया गया है। अब हमसे कहता है कि बताओ किसका हीट पोटेंशियल ज्यादा है। हमें नहीं पता, इसको एक कंडक्टिंग वायर से कनेक्ट कर दिए, पता चला ए से हीट फ्लो हो रहा है बी में। आप लोग बताओ किसकी हीट पोटेंशियल ज्यादा होगा? जरूर आप समझ रहे होंगे, चूंकि ए से हीट फ्लो हो रहा है बी में, तो आपने यहां क्या देखा, हाई लेवल से वाटर जा रहा है लो लेवल में। That means यहां पर भी हीट का लेवल क्या होगा, ज्यादा होगा। यहां पर हीट का लेवल क्या होगा, कम होगा। इसका सीधा मीनिंग हुआ ए का हीट पोटेंशियल ज्यादा है किससे, बी से। लेकिन अगर कोई ये कह दे क्या ए में हीट की अमाउंट ज्यादा होगी, तो इसकी गारंटी मैं नहीं ले सकता। ये कह सकते हैं ए में हीट की लेवल ज्यादा है। हालांकि एक बात समझ लीजिए, हीट की लेवल को टेम्परेचर कहते हैं। That means ए का टेम्परेचर ज्यादा होगा, बी का टेम्परेचर कम होगा। तो heat potential represent level of heat, that is a temperature. अब जरा आइए, अभी जो आप डिफिनेशन सीखे हैं ELECTRIC POTENTIAL का, उसको लॉजिकली कैसे सेट करेंगे। दो ऑब्जेक्ट यहां ले लेता हूं, दो कंडक्टिंग ऑब्जेक्ट मान के चलिए, दोनों को चार्जिंग कर दिया गया है, चार्ज्ड कर दिया गया है। ये चार्ज्ड है, ये भी चार्ज्ड है बच्चों। कोई बोलेगा बताओ किसका ELECTRIC POTENTIAL ज्यादा है? कहेंगे अरे देखने से थोड़ी पता चलेगा किसकी ELECTRIC POTENTIAL ज्यादा है, देखने से थोड़ी पता चलेगा। क्या कंसेप्ट होगा? एक कंडक्टिंग वायर से कनेक्ट कर दिया, चार्ज फ्लो हो रहा है ए से बी में, इसका क्या मतलब है? ए का ELECTRIC POTENTIAL ज्यादा है, बी का ELECTRIC POTENTIAL कम है। जैसे वाटर फ्लो होता है हाई लेवल से लो लेवल, वैसे इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो होता है हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल में। तो बच्चों, electric potential represent level of electric charge, not actual amount of electric charge. मेरी इस बात को समझेंगे, इस वर्ड को समझेंगे। ELECTRIC POTENTIAL electric charge के एक्चुअल अमाउंट को नहीं बताता है, उससे उसकी लेवल पता लगा सकते हैं, चार्ज की लेवल। तो ये सब बातें थोड़ा माइंड में सेट करना। एगो पर्सनालिटी पोटेंशियल भी होता है, तो पर्सनालिटी पोटेंशियल क्या होता है आप खुद समझ सकते हैं, उसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि आप लोग खुद पर्सनालिटी बना के आते हैं। लेकिन चलिए, अभी जब आपको ELECTRIC POTENTIAL term का डिस्कशन मैंने किया, दो तरह से किया। पहले मैथमेटिकली जो डिफिनेशन आप एग्जाम में लिखेंगे जिस पर आप क्वेश्चन बनाएंगे, और दूसरा लॉजिकली कि उसका मतलब क्या है, वो बात आपको बताया गया। अब अगला टर्म हम बताने जा रहे हैं पोटेंशियल डिफरेंस। इसको जरा समझिएगा आप, बहुत सुंदर टर्म है। चलो क्यू चार्ज ले लेता हूं, इसकी फील्ड यहां तक दिखा देता हूं। इंटेंसिटी इधर है, ये आप देख पा रहे हैं। बच्चों एक पॉइंट पूछता हूं आपसे, P और Q, कल इतना बताना मुझे, ज्यादा कुछ नहीं है। क्या P point पर और Q point पर ELECTRIC POTENTIAL same होगी? आप जरूर सोच रहे होंगे सर कुछ भी होगी लेकिन सेम तो नहीं होगी। मैं भी यही सोच रहा हूं। हम समझना चाहते हैं what do you mean by electric potential difference. फिर से यहां पर Q not charge ले लेता हूं, इंटेंसिटी के अगेंस्ट में ही काम होगा। हम यहां पे लाते हैं वर्क हमें करना पड़ा WP Q not charge को लाने में। कैसे लाएं? कांस्टेंट वेलोसिटी से, विदाउट प्रोवाइडिंग एनी एक्सेलरेशन। ये दोनों वर्ड अगर आप नहीं ऐड करोगे तो आपकी डेफिनेशन रॉन्ग है, ऑर्डिनरी है। विदाउट प्रोवाइडिंग एनी एक्सेलरेशन, ये ध्यान रखना। क्यू not charge को मैंने यहां पे लाया, वर्क करना पड़ा WP, कुछ वैल्यू होगा मैं WP मान लिया। अब क्यू not charge को यहां ला रहा हूं, वर्क करना पड़ा WQ। क्या बच्चों WP WQ electric potential है? नहीं, ये तो क्यू not charge लाने का वर्क है। पोटेंशियल के लिए तो 1 कूलम चार्ज होनी चाहिए ना। तो अगर क्यू not charge लाने का वर्क यहां WP है तो 1 कूलम लाएंगे तो कितना होगा? WP by Q naught. This is the electric potential at point P.
अच्छा एक बात बताओ, ये वर्क है कि नहीं? थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन कंसेप्ट बनेगा। तो कहेंगे हाँ वर्क है, लेकिन क्यू not charge को इंफिनिटी से लाने का। अब कहता हूं क्या ये वर्क है कि नहीं? ये भी वर्क है, लेकिन एक कूलम चार्ज को इंफिनिटी से पी पॉइंट तक लाने का। ठीक है, क्यू not charge को यहां लाने का वर्क है WQ, तो एक कूलम लाएंगे तो क्या होगा? WQ by Q naught. ये वर्क है कि नहीं? है, वर्क भी कहेंगे, लेकिन एक कूलम चार्ज को इंफिनिटी से लाने का वर्क। तो बच्चों एक बात मैं आपसे पूछता हूं, एक कूलम चार्ज को यहां तक लाने का वर्क है दिस, एक कूलम चार्ज को यहां तक लाने का वर्क है दिस। अरे नुनुआ, अगर एक कूलम चार्ज को Q से P तक लाना चाहेंगे तो इसमें से इसको क्या करेंगे? माइनस करेंगे ना, और इसी का नाम होता है ELECTRIC POTENTIAL difference. अगर हम पोटेंशियल डिफरेंस को dV बोल दें तो यहां हो जाएगा ऐसे VP minus VQ, VP का वैल्यू बोलो WP by Q naught, WQ by Q naught. बच्चों कंसेप्ट बना हुआ रहे इसके लिए पूरा कंसंट्रेशन चाहिए। WP minus WQ by Q naught. अगर आप चाहें बच्चों तो इसे dW ही बोल सकते हैं और या Q not. एक बड़ा सुंदर फार्मूला आ गया, this implies this implies मार दीजिए। ये सारा डेफिनेशन वेबसाइट में आपका अवेलेबल है, लेकिन अभी कंसेप्ट में हम बने हुए हैं, जरा ध्यान लगाइएगा। एक कूलम चार्ज को इंफिनिटी से यहां लाने का वर्क है दिस, और वही एक कूलम चार्ज को यहां पर लाने का वर्क है दिस। और अगर एक कूलम चार्ज को हमें Q से P तक लाना है तो इसमें इसको माइनस कर दो, that is called electric potential difference. तो डेफिनेशन क्या बनेगा? The amount of work done in carrying unit positive charge from one point to other point inside the electric field against of direction of intensity without providing any acceleration is called electric potential difference between the point. तो बच्चों आप एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या सोचा? ELECTRIC POTENTIAL की डेफिनेशन पूछेगा तो 1 कूलम चार्ज को इंफिनिटी से उठाना, और अगर ELECTRIC POTENTIAL के अगर पूछेगा तो 1 कूलम चार्ज को इंफिनिटी से उठाना, और अगर ELECTRIC POTENTIAL difference की डेफिनेशन पूछेगा तो 1 कूलम चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे लाना। दोनों वर्क है, डिफरेंस सही है, पोटेंशियल के टाइम में इंफिनिटी से और पोटेंशियल डिफरेंस के टाइम में one point to other point. बड़ा ही सुंदर है। अभी आपको मैं दो टर्म की डिस्कशन किया है, दोनों जरा साइड में लिख देता हूं हल्का सा। V बराबर W by Q naught पढ़ा और dV बराबर आपने पढ़ा W by Q naught. दोनों सेम क्वांटिटी है इसलिए यूनिट सेम होगा, डायमेंशनल फार्मूला सेम होगा, क्वांटिटी दोनों स्केलर है। लेकिन ये तो आपके माइंड में सेट हो ही चुका है, अलग अलग पॉइंट पर पोटेंशियल अलग अलग होता है, तो उसके लिए डेरिवेशन आपको हम दिखाना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए यहां पर Q charge हम लेते हैं प्लस Q, और इसके फील्ड यहां तक है। हमको कहता है P point पर पोटेंशियल कितना है। अभी आपकी जितना एनालिसिस चल रहा था उस एनालिसिस का न्यूमेरिकल वैल्यू कैसे हम कैलकुलेट करेंगे उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। यहां पर पोटेंशियल निकालना है, चलो इसको भी बोल देता हूं, ये सेपरेशन R है। अच्छा एक बात पूछें, फिर यहाँ Q डाल दो, यहाँ R डाल दो, हम बोलेंगे बताओ कहाँ ज्यादा होगा, बोलेंगे P पर, उसके बाद Q पर, उसके बाद R पर। लेकिन ये बोल दें कि बताओ P पर कितना होगा पोटेंशियल, आपकी बोलती बंद हो जाएगी। एक फॉर्मूला चाहिए, उस फॉर्मूला को हम इंडिकेट करने वाले हैं। भाइयों बहनों आप देखते रहिए। अच्छा थोड़ा सा पानी पी लेते हैं। देखिए अब आपको हम ये बताना चाहते हैं किसी पॉइंट पर पोटेंशियल कैसे निकाला जाएगा। चलो हम भी पॉइंट पर पोटेंशियल निकालना चाहते हैं इस क्यू चार्ज के कारण। मैंने हेडिंग भी दे दिया, electric potential due to point charge at a point. अपना मन से हम एक यहां पर एक पॉइंट ले रहे हैं ए, और इस सोर्स चार्ज से इसकी सेपरेशन एक्स है। पूरी कंसंट्रेशन देखते रहे, डेरिवेशन करने जा रहे हैं, एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। यहां पर टेस्ट चार्ज रख दिए, नेचुरली इंटेंसिटी होगा, वो इंटेंसिटी ई है इधर। अब ए के बहुत ही क्लोज एक पॉइंट बी लेना चाहते हैं, बहुत ही क्लोज, लेकिन डायग्राम में थोड़ा दूर दिखाएंगे तो साफ साफ दिखेगा आपको। तो ये सेपरेशन dx होगा क्योंकि बहुत ही क्लोज है। अब कहिएगा सर कितना क्लोज है, इसको आइडेंटिफाई कीजिए। बच्चों ए और बी उतना क्लोज है, इस वर्ड को पकड़िएगा, परफेक्ट वर्ड है। ए और बी उतना क्लोज है जितना क्लोज में कि इंटेंसिटी वेरी नहीं कर रहा है। कॉन्सेप्ट को पी जाओ। ए और बी उतना क्लोज है जितना क्लोज में इंटेंसिटी चेंज नहीं हो रहा है, आप समझ सकते हैं। अच्छा, जब यहां क्यू नोट चार्ज रखा, इंटेंसिटी ई है, तो एक फोर्स भी लग रहा होगा, इलेक्ट्रिक फोर्स इधर। अब हम इस क्यू नोट चार्ज को अगर ए से बी लाना चाहेंगे तो हमें लड़ाई लड़नी होगी, युद्ध करना होगा इंटेंसिटी से। वो उधर फेंक रहा है, हम इधर लाना चाहेंगे तो हमारी डिस्प्लेसमेंट इधर होना है, फोर्स लग रहा है उधर। चलो ए से बी लाने का वर्क क्या होगा? Amount of work done in carrying, इधर लिख रहा हूं, Q naught charge from A to B, A से बी तक। इस वर्क को हम लोग dW कहेंगे। Work is measured by the dot product, तो फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट कर दिए।
F के जगह पर आप डालेंगे Q naught into E और यहाँ पर dx, reason दे दीजिए F equal to होता है Q naught into E। यहाँ पर कुछ बच्चा सोच रहा होगा अरे Q naught into E तो इलेक्ट्रिक फोर्स है। जी हाँ, जितना इलेक्ट्रिक फोर्स लग रहा है उसके इक्वल हमें अपोजिट डायरेक्शन लगाना पड़ेगा मिनिमम, तभी वो डिस्प्लेस होगा। इसलिए मैंने F के जगह पर Q naught into E लिया। चलो इसको इधर ले आओ, यहां हो जाएगा vector A dot vector ds। अब बताओ, अभी आपके पास फॉर्मूला है, यहां देखो इधर आ जाओ, dW by Q naught का नाम बताओ dV, और इसको तोड़ दो, E का डायरेक्शन उधर, dx का डायरेक्शन इधर, एंगल बनेगा 180, बनेगा कि नहीं? फिर से देख लो, E का डायरेक्शन इधर, ds का डायरेक्शन इधर, तो cos 180 हो गया, ये हो जाएगा माइनस Edx। E का वैल्यू बताओ, इस Q charge के कारण A point पर इंटेंसिटी, फार्मूला बताओ, KQ by x square into dx। एक बात पूछे, पोटेंशियल डिफरेंस वर्क डन है कि नहीं? है। एक कूलम चार्ज को कैरी करने का एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, यानी ए से बी तक। लेकिन हमें तो पोटेंशियल चाहिए पी पॉइंट पर, तो हमें करना क्या होगा? यूनिट चार्ज को इंफिनिटी से उठाना होगा और पी पॉइंट पे लाना होगा। तो जब ए से बी लाने में इतना वर्क करना पड़ेगा तो आप ही सोचो बच्चों, अगर इंफिनिटी से उठा के यहां लाएंगे तो हमें वर्क ज्यादा करना पड़ेगा। तो निश्चित रूप से ज्यादा वर्क के लिए इंटीग्रेशन प्रोसेस में चलना होगा। यहां पर सेंटेंस लिखने की जरूरत नहीं है, ये सेंटेंस यहां क्या लिखाएगा मैं बोल दे रहा हूं, नोट्स में मिलेगा। The amount of work done in carrying 1 coulomb charge from infinity to point P। तो लगा दीजिए इंटीग्रेशन, यही लगा देता हूं, यहीं से शुरुआत कर देता हूं, K Q by x square into d x। अच्छा ये बताओ, इसमें वेरिएबल कौन है? के क्यू तो कांस्टेंट है, वेरिएबल एक्स है, उठाओगे कहां से? इंफिनिटी से, तो हो जाएगा इनिशियल लिमिट। लास्ट कहां करोगे? पी पर। तो आप ही जरा सोचिए, यहां से उठा रहे हैं, एक्स चेंज हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, यहां पर आएगा एक्स की वैल्यू क्या बचेगा? आर, तो लिमिट हो जाएगा इंफिनिटी से आर तक। dv का इंटीग्रेशन v हो गया, माइनस के क्यू बाहर, और इसको अब भी आप ऐसे रखिए, इसको ऊपर ले जाओ, माइनस एक्स पर power minus 2x into d x, infinity से आर तक, माइनस के क्यू। बताओ बच्चों इसका इंटीग्रेशन क्या होता है? एक्स का पावर n का इंटीग्रेशन जानते हो कि नहीं? एक्स का power n plus 1 by n plus 1, उसी कंसेप्ट का लगाओ, यहाँ -2 है तो x का power -1 by -1 infinity से r, B equal to minus K Q, अरे माइनस काट दो, माइनस हट गया, यहाँ 1 बाई एक्स इन्फिनिटी से आर। पहले कौन लिमिट रखा जाता है बताओ? अपर लिमिट, अपर लिमिट यानी 1 by R minus lower limit 1 by infinity. लीजिए के क्यू बाई are, क्योंकि 1 बाई इन्फिनिटी की वैल्यू जीरो हो जाता है। This is the electric potential due to point charge at a point. जैसे मैं आपसे कहना चाहता हूं, ये चार्ज यहां है, इस पॉइंट पर पोटेंशियल क्या होगा? सेपरेशन दे देगा, चार्ज दे देगा, निकाल सकते हैं। लेकिन इस पर एक बढ़िया बढ़िया कंसेप्ट कैसे होता है उसको हम आगे बढ़ाएंगे। ये डेरिवेशन आप ध्यान लगा के देखते रहिएगा। चलिए इसको आप नोट कीजिए, फिर आगे हम बढ़ते हैं। देखो बच्चों, हमने हेडिंग दिया some concept related with electric potential. Electric potential के अभी जो मैकेनिज्म चल रहा था कि क्या पोटेंशियल है, उसके बाद का मामला इधर आसान हो जाता है। ये चैप्टर बड़ा ही स्पीड चलता है, एकदम बहुत ही कम टाइम में बहुत ज़्यादा चीज़ सीख सकते हैं। आइए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, ग्रुप ऑफ चार्जेस रहेंगे और किसी एक पॉइंट पर पोटेंशियल निकालना रहेगा। Potential due to group of charges, potential due to group of charges. देखिए कितना आसान हो जाएगा, जिसको हम लोग सुपरपोजिशन प्रिंसिपल के नाम से भी जानते हैं। इधर मामला आसान है, ये पॉइंट P है, यहां पर एक चार्ज Q1, यहां पर चार्ज Q2, Q3, Q4, इधर एक ले लो Qn, कहीं भी हो सकता है। ज्योमेट्रिकली आपका नॉलेज रहना होगा, ज्योमेट्रिकली नॉलेज का यूज होगा, बाकी बनाना आसान है। जैसे इस पॉइंट पर पोटेंशियल चाहिए, इसके कारण निकाल देंगे पोटेंशियल। मान लो V1 scalar है, इसलिए इसका एडिशन भी अल्जेब्रिक होगा, इसके कारण V3, इधर V4, इधर मान लो Vn। तो बोलो नेट पोटेंशियल कैसे निकालेंगे? V net V1 V1 plus V2 plus V3 plus dot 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 Vn। अब आप इसको निकाल लीजिए, इसके कारण इस पॉइंट पर निकालना था, तो K Q1 by R1, K Q2 by R2, K Q3 by R3, ऐसे करते करते आप बढ़ते जाइए, बहुत ही आसान लगेगा, इधर बच्चा खेला लगेगा। चलिए कॉमन बताओ, थोड़ा अल्जेब्रिक सम दिखा देता हूं। के हो जाएगा समेशन QI डाल दो, RI डाल दो। आई एक रेफरेंस पॉइंट लिया गया है, रेफरेंस लेटर, तो उसकी वैल्यू स्टार्ट कहां से है? 1 से है, लास्ट कहां तक है? n तक, तो यहां डाल दो n। ये हो गया electric potential due to group of charges. Triangle का डायग्राम रहेगा, स्क्वायर का रहेगा, रेक्टेंगल का रहेगा, हेक्सागोन, पेंटागोन, तरह तरह का डायग्राम रहेगा। और आपसे नेट पोटेंशियल की बात करेगा, कभी ये वर्टेक्स, कभी वो वर्टेक्स, कभी सेंट्रोइड, कभी सेंटर, कभी क्या। तो वो ज्योमेट्रिकली नॉलेज आप रखेंगे और बनते चला जाएगा। वो अगले वीडियो में आपको न्यूमेरिकल बहुत सारे आएंगे।
तो वहां पर यह कंसेप्ट अप्लाई होगा। अब चलिए आपको दिखाता हूं बी में एक क्वेश्चन ऐसा रहता है, आइडेंटिकल ड्रॉपलेट्स रहेंगे बहुत सारे और सब मिलके कंबाइंड हो जाएगा और एक बड़ा ड्रॉप बन जाएगा, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन बनेगा। तो इसका हम नाम दे देते हैं पोटेंशियल ऑफ बिग ड्रॉप, जहां पर बहुत सारे ड्रॉपलेट्स कंबाइंड होंगे, छोटे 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 ड्रॉपलेट्स मिल जाएंगे और एक बड़ा ड्रॉप बन जाएगा, तो उसकी पोटेंशियल कैसा होगा। चलिए ड्रॉपलेट्स बनाता हूं, छोटा छोटा ड्रॉपलेट्स, आइडेंटिकल सब है, ऐसा आप देखिए बहुत सारे ड्रॉपलेट्स हैं, सारे ड्रॉप पे चार्ज क्यू है, सभी का रेडियस स्मॉल are है, ये सब आपस में मिल गया, एक बड़ा ड्रॉप बन गया। नेचुरली रेडियस चेंज हो जाएगा, आर होगा, चार्ज भी चेंज होगा। चलो इसको हम लोग कैपिटल क्यू कह देते हैं। अब आपसे कभी कभी ऐसा बोलेगा, ये सारे ड्रॉपलेट्स का पोटेंशियल गिवन है, नंबर ऑफ ड्रॉपलेट्स गिवन है, तो बिग ड्रॉप का पोटेंशियल क्या होगा, या वगैरह वगैरह बात करेगा। देखिए सबसे पहले इसका बताता हूं, potential of a small drop, potential of a small droplet. चलो VS बोल देता हूं, क्या होगा बोलो, KQ by R, radius R है। अगर आपसे कोई कह दे, चलो इसको नंबर 1 कह देता हूं, अगर आपसे कह दे बताओ भाई इस पे चार्ज कितना होगा, एकदम simple, charge on big drop. ये पूरी कंसेप्ट आप माइंड में सेट करें, फिर इस पर क्वेश्चन लेकर आएंगे। तो बोलिए यहां पर Q Q Q Q N droplet मान के चल रहे हैं, Q Q Q Q Q कितना होगा बोलो, NQ, ये बन गया, ठीक है। हाँ, एक यहां बड़ा इंटरेस्टिंग बात है, ये ड्रॉपलेट का रेडियस गिवन है तो बिग ड्रॉप का रेडियस हम कैसे निकालेंगे, तो इसकी क्या कंसेप्ट है, ये सारे ड्रॉपलेट का जो वॉल्यूम होता है वो बिग ड्रॉप के वॉल्यूम के इक्वल होता है। रुको जी, बिग ड्रॉप के वॉल्यूम के इक्वल होता है, तो ऐसे में कैसे बनाएंगे, Volume of big drop, big drop that is equal to n into volume of one droplet, एक ड्रॉपलेट, चूंकि सब आइडेंटिकल है। चलिए इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा, 4/3 पाई आर क्यू, इधर n, इसका बोलिए 4/3 पाई आर क्यू, ये कैंसिल ये कैंसिल, इधर आर क्यू है ना, उधर ले जा रहा हूं, बोलो क्या होगा बचवा, 1/3, इसको यहां लिख दे रहे हैं देखिए बालकोनी में, तो यहां पर क्या हो जाएगा, n पर पावर 1/3 इंटू are. तो इससे क्या बेनिफिट हुआ, इससे बेनिफिट ये हुआ, अगर स्मॉल ड्रॉपलेट का रेडियस मालूम है तो बिग ड्रॉप का रेडियस हम कैसे निकाल सकते हैं, या उसका रिवर्स भी। लेकिन चलिए अभी हम बिग ड्रॉप का पोटेंशियल निकालना चाहते हैं और छोटे ड्रॉपलेट के पोटेंशियल से रिलेशन बनाना चाहते हैं। नंबर 4 में पोटेंशियल ऑफ बिग ड्रॉप, चलो इसको भी सफिक्स में बी बोल दिया, बिग फॉर बी से है इसलिए क्या होगा बोलो तो के क्यू बाई are. इसकी चार्ज को आपने क्यू बोला है, इसको थोड़ा आगे प्रोसीड करो तो ये के है और यहाँ एन क्यू। देखिए यहाँ वैल्यू देखो, ध्यान लगाओ, देख रहा है ना, एन का पावर 1/3 इंटू are, यहाँ पर हो जाएगा के क्यू बाई are, बोलो 1/3 और यहाँ 1 है, यहाँ कितना बचेगा 2/3, और माइनस हो जाएगा ऊपर जाने के बाद, ये 1/3 माइनस हो जाएगा। इसके लिए बोलो बच्चा गौर करो, देखो इधर है, देखो a potential of small droplet VS N का पावर 2/3। इस फॉर्मूला पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है, बोर्ड में सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है, तो सभी पे क्वेश्चन हम लेकर आएंगे अगला वीडियो में। अभी और कंसेप्ट अब देखिए, जैसे मान लेते हैं एक आइटम ले लेते हैं यहां पर, ठीक है, और बड़ा बनाए क्या, और बड़ा बनाते हैं, समझने में सुविधा होगा। ब्लैक पेन का यूज कर रहा हूं, बड़ा तो हो गया। ये आइटम है, ये इसका न्यूक्लियस है ZE है, ठीक है। अब आपसे कहता है कि बताओ इस न्यूक्लियस के कारण उसके सरफेस पर पोटेंशियल क्या होगा। मान लो पॉइंट P, ये आपका सेपरेशन R है, कोई आइटम है, आप इकलौता फॉर्मूला जानते हैं V बराबर KQ by R, ये आपके पास ज्ञान है। इससे आगे बढ़ेंगे, Q मतलब charge present in the nucleus, ये वर्ड फिर से सुनिए, क्लियरिटी मिलेगा। Charge present at the nucleus, ZE क्यों है? जितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन उतने नंबर ऑफ प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन का चार्ज प्रोटॉन का चार्ज का मैग्नीट्यूड सेम होता है, इसलिए ZE by are. अलग अलग आइटम की चर्चा करेगा, आप बना दीजिएगा, कार्बन की चर्चा, हाइड्रोजन की चर्चा, नाइट्रोजन की चर्चा वगैरह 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 बनाएंगे। तो यह है पोटेंशियल ड्यू टू न्यूक्लियस। ये सब कंसेप्ट आप सीखेंगे। और देखिए यहां पर एक दो कंसेप्ट, जैसे मान लो यहां पर एक चार्ज दे दिया Q1, यहां पर एक चार्ज दे दिया Q2, ये सेपरेशन सपोज करो R है, ठीक है। अब आपसे कहता है भाई, जैसे मान लो कुछ पॉइंट हम ले लेते हैं, एक पॉइंट P है, मिडिल पॉइंट इसको मानो, मिडिल है तो और अच्छा दिखा दो, यहां पर मिडिल मान लो, एक पॉइंट सपोज करो यहां पर ले लेता हूं Q, एक पॉइंट सपोज करो यहां पर ले लेता हूं R, ये सेपरेशन मान लो X है, ये सेपरेशन मान लो Y है, कुछ ऐसा रहेगा।
एक लाइन में बात कर रहा हूं, अब बोलेगा पोटेंशियल बताओ सब जगह, तो एक ही कंसेप्ट है, सब के कारण पोटेंशियल निकालते जाओ, ऐड करते जाओ। मान लो P पर निकालना है तो इसके इसके कारण निकाल लो। चलो इसका नाम A और B। जैसे मैं चाहता हूं पॉइंट P पर आपको बताना, ये न्यूमेरिकल से पहले कंसेप्ट है, तो कैसे निकालेंगे? V बराबर VA, VA means potential due to charge present at A, या VB कितना हो जाएगा बोलो तो K Q1, ये कितना होगा बोलो R/2, middle बोला था R/2, तो R/2, यहाँ K Q2 R/2। Solve करना आपका काम है। अगर आपसे कहते नहीं हमें Q पर चाहिए एट पॉइंट Q, देखते रहिएगा कुछ इसी तरह का न्यूमेरिकल इसमें आते रहेगा। तो V बराबर इसके कारण निकालना यहाँ पे, इसके कारण निकालना यहाँ पर, तो VA plus VB, क्योंकि दो ही चार्ज है, VA निकालना बोलो इसके कारण यहाँ निकालना है, तो आप बताइए ये सेपरेशन R है और ये X है, तो कितना हो जाएगा K Q1 R plus X। फिर इसके कारण यहाँ निकालना है, बोलो कितना हो जाएगा K Q2, और ये सेपरेशन तो आपको दिख ही रहा है कितना है X। Solve कर दीजिए आंसर। अब मान लेते हैं आपको R पे निकालना है एट पॉइंट R। बच्चा मेहनत करने से कुछ बनता है, नहीं मेहनत करें कुछ नहीं होगा। हम कंसेप्ट लगा रहे हैं, आपको घर में तो धनाधन बुक खोलिए, चाहे रेफरेंस बुक हो, चाहे कंसेप्ट ऑफ फिजिक्स हो, चाहे अरिहंत की हो, या वगैरह वगैरह जो स्टडी मटेरियल आपका वेबसाइट में है उससे निकालिए असाइनमेंट को और बनाना शुरू कर दीजिए। जहां डाउट होता है हमसे पूछिए। चलिए आर पे निकालना है, आर पे निकालना कैसे निकलेगा? चलिए V बराबर VA plus VB, यहाँ दो ही चार्ज है इसलिए निकालना, सेपरेशन कितना हो जाएगा बताओ तो K Q1 तो होगा, ये देखो R X, sorry वहाँ Y दिया हुआ था, डायरेक्ट हो जाएगा R plus Y। और अब देखिए इसके कारण निकालना है तो कितना हो जाएगा K Q2 by Y, ये सेपरेशन Y मैंने दिया है, ऐसा सॉल्व कर देना है। आपके वेबसाइट में LN का मटेरियल भी अपलोड किया गया है, तो उससे भी आपको क्वेश्चन बनाना है, तो LN को भी आपको फॉलो करना है, कोटा जाने की जरूरत नहीं है। कोटा की बात आपको सारा ही बताया जाता है। ये बता रहे आपको हम electric potential due to charges. कुछ और ज्योमेट्रिकल डायग्राम आपको दिखाना चाहता हूं। जैसे ए ट्रायंगल है, ठीक है, यहां पर ए बी सी, ध्यान लगाइएगा आप। मान लो चार्ज Q1 है, यहां पे चार्ज Q2 है, Q3 है, सब साइड इसका L है, इक्विलेटरल बना देता हूं। कहता है इसके बेस पर निकालो, बेस पर पॉइंट जरा समझिएगा। चलो डी कैसे बनाओगे आप?
यहां पे पोटेंशियल निकालना है, ये बेस है, मिडिल में है, ये हो जाएगा L/2, ये हो जाएगा L/2, ये आपको फाइंड आउट करना रहेगा। ये 90 डिग्री है बच्चा, तो ये AD आप निकाल लीजिए। AD कैसे निकालेंगे, हमने क्या बोला, पोटेंशियल में मेन ज्योमेट्रिकल का फंडा होता है, बाकी सिंपल काम। AD निकालना है तो कैसे होगा बोलो तो L square minus L/2 का होल स्क्वायर। AD निकाल लीजिए आप, यहाँ हो जाएगा L square L square by 4, ये सॉल्यूशन तो आप कर ही सकते हैं। 3L square by 4 लीजिए, AD आपका हो जाएगा √3 बाई 2 और L। अब आपको पोटेंशियल चाहिए D पर, कितना आसान हो गया देखिए, एट पॉइंट D, देखो कितना आसानी से बनेगा। चलिए यहां पर निकालना है, ये कंसेप्ट है, कोई न्यूमेरिकल नहीं है, मैं Q1 Q2 लेकर आपको डील करना सिखा रहा हूं, फिर इस पर न्यूमेरिकल वैल्यू रहेगा, आप बनाइएगा। यहां देखिए ऐसा हो जाएगा VA plus VB plus VC, D point पर निकाल लो, इसके कारण बोलिए कितना हो जाएगा, KQ1 separation आपके पास है, √3 L/2 VB, इसके कारण यहां पर, इसके कारण यहां पर, बोलो कितना हो जाएगा KQ2 by L/2, इसके कारण यहां पर बोलो कितना होगा KQ3 by L/2। Solution करने आता है तो पढ़िए, नहीं करने आता तो मत पढ़िए, और देखते रहिएगा, छोटे छोटे बात आएगा, ध्यान लगाते रहिएगा आप कैसा कंसेप्ट बनता है। एक रिंग दे देगा, रिंग रिंग, मैं क्या बोलूं जरा समझिएगा, रिंग रिंग दे दिया, इस पर चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म है, हर जगह यूनिफॉर्म है, कोई खास चार्ज है इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, कोई खास चार्ज है मान लेते Q है, थोड़ा थोड़ा बांट दिया, तो थोड़ा थोड़ा बांटा उस पर डिपेंड नहीं करेगा। आपको पोटेंशियल चाहिए at O, at point O, ध्यान लगाइएगा, V बराबर KQ by R, total charge by separation KQ by R निकल जाएगा। माइंड में सेट हो रहा है कुछ? आप जैसे मान लेते हैं एक स्क्वायर हम ले लेते हैं, यहां पर जरा समझिएगा स्क्वायर, ये पूरी कंसेप्ट आप माइंड में लगाइए, फिर न्यूमेरिकल का दादा बन जाइए। जैसे यहां पे चार्ज देता हूं Q1, यहां पर Q2, यहां पर Q3, यहां पर Q4 वगैरह वगैरह कुछ रहेगा। हो सकता है कभी इस पर चार्ज नहीं देगा और सबके कारण पोटेंशियल मांगेगा, हो सकता है इस पर चार्ज नहीं देगा, सबके कारण पोटेंशियल मांगेगा, हो सकता है यहां भी दे दिया सेंटर मांगेगा। मान लो सब साइड L है, कैसे बनाएंगे, सुपरपोजिशन प्रिंसिपल लगा रहे हैं, सबके कारण निकाल लो, ऐड करो। देखिए ये सेपरेशन कितना होगा, L/√2। कोई बच्चा बोल रहा होगा ये नहीं समझ में आया कैसे L/√2, फिर से मैट्रिक क्लास दो, पता चल जाएगा। L/√2 नहीं देना है तो एक बार देख लो, ये पूरा लेंथ कितना होगा बच्चा, BD अगर निकालना चाहते हैं कितना होगा, √2L, हमको हाफ चाहिए, 2 से डिवाइड करो L/√2। अब समझिए मैट्रिक देने की जरूरत नहीं है। ओ पॉइंट पोटेंशियल निकालना है, क्या करेंगे, सब के कारण निकाल के ऐड कर देंगे। कंसेप्ट समझ में आ रहा है?
और देखो हेक्सागोन, पेंटागोन, टकरागोन, नंगनागोन, ये सब चलते रहता है ना, कुछ रहेगा आप बना सकते हैं बड़ा आसानी से। लीजिए अब मान लेते हैं सेंटर पर मांग देगा, यहाँ A B C D वगैरह वगैरह वगैरह, यहाँ पे charge Q1 Q2 Q3 Q4 Q5 खेलिए, यहाँ पर निकालना है। ज्योमेट्रिकल डायग्राम क्या होता है, नॉलेज हो जानो। ये वाला L हो जाता है, A भी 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 L हो जाता है। बचवा वो पॉइंट ऑफ पोटेंशियल निकालना कोई दिक्कत है क्या? सबको निकाल के ऐड कर दो। तो हम आपको आज ELECTRIC POTENTIAL का कंसेप्ट दिए हैं, अगले वीडियो में ELECTRIC POTENTIAL पे दम तक न्यूमेरिकल लेके आएंगे। तब तक आपको पूरी कंसेप्ट को कैसे वीडियो देखना चाहिए, वीडियो देखने का क्या तरीका है, kdprasad का वीडियो ऑन होता है, आपका पेन पेपर भी ऑन होना चाहिए। जो जो बताया गया है उसको आप खुद रफ कीजिए, वीडियो देखिए रफ कीजिए, वीडियो देखिए रफ कीजिए। हालांकि ये बात बताना चाहता हूं, कई एक बच्चा ने फोन करके बोला कि सर कम से कम एक बार तो भी बोल दीजिए, आप लाइक करो, सब्सक्राइब करो, आप तो कहीं बोलते भी नहीं है। दरअसल बच्चों होता क्या है, पढ़ाने के धुन में फिजिक्स की दुनिया में रम जाते हैं तो ये बातें भूल जाते हैं। लेकिन चलो बच्चा ने फोन किया, आज माइंड में आ गया, तो मैं आपको क्या कह रहा हूं जरा ध्यान सुनिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करो, और उससे अगर बेनिफिट होता है और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करो। और भाइयों बहनों, सब्सक्राइब करने का बेनिफिट ये है कि फिजिक्स से आप अपडेट रहेंगे, जीरो से लेकर हीरो तक चलेंगे। हम इस वीडियो में अलविदा लेते हैं। Thank you so much.